Hello everyone, welcome to my YouTube channel technical civil engineer. Friends, technical civil engineer YouTube channel में आज हम बात करेंगे आपका टेक्निकल टर्म्स पार्ट फाइव। अगर आप जो है सिविल इंजीनियरिंग से रिलेट करते हैं, आप जो है साइट पर वर्क करते हैं एज ए साइट इंजीनियर या एज ए सुपरवाइजर, तो आपके लिए जो है ये टर्म्स जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। एक civil engineer होने के नाते आपको जो है ये टर्म्स जो है एकदम जो है कंफर्म होने चाहिए, आपको जो है आने चाहिए। तो सबसे पहले बात करते हैं, और जिन्होंने जो है टेक्निकल टर्म पार्ट फोर जो है लास्ट लेक्चर जो है नहीं देखा, प्लीज़ जाके जो उस लेक्चर को देखिए। वन लाइनर क्वेश्चंस हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं Compressive स्ट्रेंथ और crushing strength of good building stone should be more than. जब मैंने स्टोन मैशनरी के लेक्चर्स की बात की थी वहाँ, तो वहाँ भी मैंने जो है स्टोन से रिलेटेड इस क्वेश्चंस की बात की थी, आप वहाँ भी देख सकते हैं। लेकिन वन लाइनर क्वेश्चन में मैंने दोबारा से जो है इस क्वेश्चन को रखा है कि जो आपका क्या है कि एक अच्छा भवन पत्थर होता है, भवन पत्थर एक अच्छे भवन में जो पत्थर प्रयोग किया जाता है उसकी जो संपीड़न सामर्थ्य है वह जो है शुड बी मोर देन, किससे अधिक जो है होनी चाहिए फ्रेंड, वह आपकी जो होनी चाहिए वह होनी चाहिए आपकी वन थाउजेंड के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर, यानी कि एक सेंटीमीटर स्क्वायर के एरिया में वह क्या हो कि वन थाउजेंड के जी का लोड जो है लेने में जो है कैपेबल होना चाहिए, एकदम सक्षम जो है होना चाहिए। एक ऐसे ही भवन पत्थर को जो है हम कहेंगे कि एक अच्छा जो है भवन पत्थर है जिसकी Compressive स्ट्रेंथ वन थाउजेंड के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर से ज़्यादा हो। और आपको पता है कि Compressive स्ट्रेंथ हम जो है यूटीएम मशीन लैब, लैब में कैसे निकालते हैं, यूनिवर्सल टेस्टिंग मशीन के जरिए जो है निकालते हैं। उसके बाद बात करते हैं a good building stone should not absorb water more than. एक अच्छा भवन पत्थर वह पत्थर होगा जो क्या हो कि अपने ड्राई वेट का, अपने शुष्क भार का जो है फाइव परसेंट से ज़्यादा जो है वाटर एब्जॉर्ब न करे। यानी कि हम कहेंगे कि a good building stone should not absorb water more than जो है, more than five percent of किसका, इट्स ड्राई वेट ऑफ किसका, इट्स ड्राई वेट। यानी कि अगर हम इसका जो ड्राई वेट है यह अपने जो है शुष्क भार के जो है पाँच परसेंट से ज़्यादा जो है वाटर एब्जॉर्ब नहीं करना चाहिए एक अच्छे भवन के पत्थर की बात हम कर रहे हैं। A horizontal layer of bricks और stone is termed as, जैसे ही क्या होता है कि हम इस तरीके से जो है एक हॉरिजॉन्टल लेयर लगाते हैं इस तरीके से, चाहे आपका स्टोन हो या ब्रिक्स हो, तो एक लेयर में जब हम ब्रिक्स को लगाते हैं या स्टोन्स को लगाते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं, कोर्स, यानी कि रद्दे की हम बात जो है करते हैं, C O U R S E, course. Course को क्या बोलेंगे हम, रद्दा। यानी कि जब भी जो है स्टोन मैशनरी कर रहे हैं या ब्रिक्स मैशनरी कर रहे हैं तो उसमें क्या होता है कि हॉरिजॉन्टल लेयर में क्षैतिज एक पंक्ति में जब हम ब्रिक्स को लगाते हैं या स्टोन्स को लगाते हैं तो उसे हम जो है रद्दा यानी कि कोर्स जो है कहते हैं। उसके बाद बात करते हैं for a good building stone its specific gravity should be greater than, यानी कि स्पेसिफिक ग्रेविटी क्या है, विशिष्ट जो इसका गुरुत्व है एक अच्छे भवन पत्थर का, for a good building stone एक अच्छे भवन पत्थर का जो विशिष्ट गुरुत्व है किससे अधिक जो है होना चाहिए, शुड बी ग्रेटर देन, किससे अधिक होना चाहिए, तो आपका एक अच्छे भवन पत्थर का जो विशिष्ट गुरुत्व है स्पेसिफिक ग्रेविटी वह आपका फ्रेंड two point seven eight, two point seven eight से अधिक जो है होना चाहिए। जैसे हम पोर्टलैंड, पोर्टलैंड सीमेंट की बात करते हैं, पीपीसी की बात करते हैं, ओपीसी की बात करते हैं, ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट, तो ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट के केस में क्या होता है कि the specific gravity of ordinary Portland cement is generally three point one five, यानी कि अगर हम ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट जो ज़्यादातर आपका जो है यूज होता है साइट पर, साइट पर यूज होने वाला ज़्यादा सीमेंट क्या है आपका, एक ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट है, एक आपका पोर्टलैंड पोजोलोना सीमेंट पीपीसी।
तो ओपीसी ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट का स्पेसिफिक ग्रेविटी 3.15 होता है और अगर हम एक अच्छे भवन पत्थर की विशिष्ट गुरुत्व की बात करें तो वह 2.78 से जो है अधिक जो है होना चाहिए। उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट देखिए। The process of providing smooth face and regular face to stone is known as यानी कि एक पत्थर को, एक पत्थर जब की जब हम स्टोन मैशनरी करते हैं, साइड पर उसे कोर्सेज में लगाते हैं तो हम क्या करते हैं कि हम जो है, एक मिस्त्री हमारा क्या करता है कि पत्थरों की जो है गड़ाई करता है, एक उन्हें जो है स्मूथ फेस देता है, यानी कि उन, अगर आपको जो है क्या करना है कि पत्थरों की जो है फोर कॉर्नर्स की जो है हाइट जो है सेम रखनी है, उनकी थिकनेस सेम रखनी है तो उसको जो है, उसके लिए जो है मिस्त्री को क्या करना पड़ेगा, अपने हैमर के ज़रिए जो है उसके फोर फेसेस को जो है स्मूथ बनाना होता है और उनकी हाइट जो है इक्वल रखनी होती है। तो वह हमारा होता है ड्रेसिंग करना D R E S S I N G यानी कि क्या है द प्रोसेस प्रक्रिया of providing smooth face and regular face to stone is known as. पत्थर को क्या करना है, एक स्मूथ फेस, एक जो है रेगुलर फेस प्रोवाइड करना ताकि उसके फोर कॉर्नर्स की हाइट बराबर हो, उसके एजेज बराबर हो, थिकनेस बराबर हो, वह आपका जो है ड्रेसिंग करना, यानी कि जो है गड़ाई करना जो है आपका क्या कहलाता है, गड़ाई करना या ड्रेसिंग करना जो है आपका कहलाता है। उसके बाद क्या है, in very good stone ballast the size of stone is two centimetre to five centimetre. एक अच्छे जो भवन, एक अच्छे पत्थर की जो गिट्टी होती है बैलास्ट जिसका हम यूज़ करते हैं, the size of stone is, उसके लिए जो है कि उसके पत्थरों का कितना आकार होना चाहिए, दो सेंटीमीटर से पाँच सेंटीमीटर, या तो आप जो है क्या कह सकते हैं twenty twenty M M to जो है फिफ्टी एम एम भी बोल सकते हैं। आपको क्या होता है कि जो आपकी बैलास्ट होती है, जब आप आप हाईवे में जो है हाईवे का यूज़ करते हैं, जब आप हाईवे बना रहे होते हैं, कंस्ट्रक्शन कर रहे होते हैं रोड वगैरह का, तो उसमें भी क्या होता है आपका काफ़ी जो है बैलास्ट का यूज़ होता है, क्योंकि आजकल जो है सीसी रोड, कंक्रीट रोड्स जो है काफ़ी बनने लग गई हैं, तो आप बैलास्ट, स्टोन बैलास्ट का काफ़ी यूज होता है। जब आप लेयर्स प्रोवाइड करते हैं, जैसे sub grade course, sub base, base course और जो है सरफेस कोर्स के रूप में, तो आपकी क्या होता है कि बैलास्ट का जो है काफ़ी यूज होता है। इन रेलवे ट्रैक्स कंस्ट्रक्शन, जब आप रेलवे ट्रैक का कंस्ट्रक्शन करते हैं तो उसमें भी जो है काफ़ी मात्रा में जो है स्टोन बैलास्ट आपको जो है उसका यूज जो है देखने को मिलता है। तो जो स्टोन बैलास्ट है आपका, यह आपका इंडियन स्टैंडर्ड 383 के अकॉर्डिंग जो है लिया जाता है। जो भी बैलास्ट आपका यूज किया जाता है इंजीनियरिंग में, वह आपका जो है इंडियन स्टैंडर्ड 383 I S तीन सौ तिरासी के अंतर्गत उसका जो है यूज किया जाता है। आपको आना चाहिए क्योंकि आपके से इंडियन स्टैंडर्ड ग्रेड भी जो है पूछे जा सकते हैं। और दूसरा जो साइज है बैलास्ट का, वह आपका जो है twenty two fifty M M या टू टू फाइव सेंटीमीटर जो है आपका लिया जाता है। रेलवे ट्रैक्स के केस में भी जो है आपका फोर्टी एम एम से जो है फिफ्टी एम एम के बीच में जो है लिया जाता है। अब जो आप, जब आप जो है स्लैब का कंस्ट्रक्शन करते हैं तो उस टाइम क्या होता है आपका, क्या होता है ट्वेंटी एम एम का, यानी सॉरी ट्वेंटी एम एम दो सेंटीमीटर लगभग का जो है आपका जो स्टोन बैलास्ट होता है कोर्स एग्रीगेट के रूप में। अगर आप जो है राउंडेड एग्रीगेट का यूज़ करें तो उसे जो है स्लैब के कंस्ट्रक्शन में जब आप जो है लेंटर वर्क का कंस्ट्रक्शन करते हैं तो स्लैब का उसमें जो है अच्छा जो है माना जाता है, बहुत अच्छा माना जाता है राउंडेड एग्रीगेट। राउंडेड एग्रीगेट का क्या होता है, कॉम्पैक्शन आप करेंगे तो काफ़ी अच्छा जो है कॉम्पैक्शन मिलता है, नंबर ऑफ वॉइड्स काफ़ी कम रहते हैं, जिससे क्या होता है कि आपकी जो कंस्ट्रक्शन है उसकी स्ट्रेंथ आपको काफ़ी मिल जाती है, जिससे वो काफ़ी जो है ड्यूरेबल रहता है। क्योंकि आपको पता है कि अगर एक परसेंट भी जो है जब हम कंक्रीट की कास्टिंग करते हैं, अगर एक परसेंट भी आपका वॉइड्स रह गया ड्यू टू किसके कारण, आपने कॉम्पैक्शन अच्छी तरह नहीं किया, आपने वाइब्रेटर का प्रॉपर यूज नहीं किया, तो उसके जरिए क्या होगा, एक परसेंट भी अगर आपका वॉइड से रह गया, रंध्र रह गए, वायु छिद्र रह गया, हनी कॉम्बिंग आपकी देखने को मिलेगी, तो फाइव परसेंट स्ट्रेंथ आपकी जो है डिक्रीज हो जाएगी। तो इसको जो है ध्यान में रखिए। उसके बाद बात करते हैं a metal connection employed in stone masonry construction what is it. क्या होता है कि जब हम पत्थर की चिनाई करते हैं, जब रद्दों के रूप में पत्थर को लगा देते हैं, तो हम बीच बीच में क्या होता है, कुछ मीटर की जब हम हाइट पे जो है स्टोन मैशनरी कर लेते हैं, तो उसके बाद बीच बीच में जो है हम एक मेटल कनेक्शन प्रोवाइड करते हैं, जिसको हम बोलते हैं आपका Cramp. Cramp क्या है, C R A M P, cramp यानी कि उसको आप संकुचन बोल सकते हैं। वह एक धातु का जो है एक रॉड टाइप की होती है, उसको हम जो है स्टोन मैशनरी में प्रोवाइड करते हैं। थोड़ा भाग जो है उसका बाहर की ओर जो है निकला रहता है स्टोन मैशनरी से। उस खाली भाग में जो है हम क्या करते हैं, लेड उगर, लेड को जो है यानी कि शीशे की मात्रा को भी जो है कंक्रीट के साथ जो है पेस्ट के रूप में जो है उस होल में जो है प्रोवाइड करते हैं। तो इससे क्या बनता है, काफ़ी जो है अच्छा जो है मेटल, काफ़ी जो है मेटेलिक बॉन्ड जो है आपको देखने को मिलता है। तो इसको बोलते हैं हम जो है C R A M P cramp. Cramp यानी कि जो है आपका संकुचन, Cramp क्या है आपका संकुचन, ये आपका जो है स्टोन मैशनरी में जो है प्रोवाइड किया जाता है। उसके बाद बात करते हैं friend, which type, which type of joints is used for masonry in arches, यानी कि जब स्टोन मैशनरी करते हैं या जब आप जो है मैशनरी करते हैं, जब भी आप चिनाई उगर का काम करते हैं, तो उसमें बीच बीच में क्या होता है, जॉइंट्स बनते हैं, दो स्टोन्स के बीच में जॉइंट्स बनेंगे। जैसे आपने एक स्टोन ये प्रोवाइड कर दिया, दूसरा स्टोन ये प्रोवाइड हुआ, तो बीच में क्या बना, जॉइंट बना। इसमें हम क्या करते हैं, मोटार को जो है फिल करते हैं, अपने मसाले को इसमें जो है भरते हैं, फिल करते हैं। तो क्या होता है, किसके जरिए, ट्रॉल के जरिए, ट्रॉल, ट्रॉल के जरिए जो है हम इसके अंदर जो है मसाला भरते हैं। तो होता क्या है, which type of joints is used for masonry in arches. जब हम आर्च की जो है चिनाई करते हैं, इस तरीके से जो आपने आर्चेज देखे हैं, ज़्यादातर जो है पुराने कंस्ट्रक्शन में ज़्यादातर क्या होता था कि जहाँ पर हम आजकल क्या होता है कि डोर्स और विंडो जहाँ पर हमारी ओपनिंग्स होती हैं, उनके ऊपर जो है हम 150 फिफ्टी एम एम, 150 जो है सेंटीमीटर यानी कि फिफ्टीन सेंटीमीटर यानी कि 150 फिफ्टी एम एम की थिकनेस का जो है अब हम क्या करते हैं, लिंटल प्रोवाइड करते हैं। कैसा लिंटल प्रोवाइड करते हैं, एकदम जो है स्लैब के रूप में जो है स्ट्रेट इस तरीके से लिंटल प्रोवाइड करते हैं। पहले तक क्या होता था कि ज़्यादातर जो है आर्चेज के फॉर्म में जो है इस तरीके से जो है आपका पैराबोला टाइप का जो है प्रोवाइड किया जाता था। तो आर्चेस अगर हम जो है आर्च मैशनरी में जो है हम आर्च, आर्च की मैशनरी कर रहे हैं, तो उसमें जो हम प्रयोग किया जाने वाला जो हमारा जॉइंट होगा वह आपका जो है लेफ्ट और रिविटेड जॉइंट होगा, जिसके जरिए क्या होगा कि जो आर्चेज के जो स्टोन होंगे वह एक दूसरे से जो है उनमें जो है बॉन्डिंग बनी रहे प्रॉपर। क्योंकि आर्च के रूप में क्या होता है, जब हम आर्च बनता है इस तरीके से जो है आप मैशनरी में जो है इस तरीके से आर्च बनाते हैं, तो आपको पता है कि इस तरीके से बीच में आपका जो है की स्टोन का जो है प्रयोग किया जाता है। बीच में क्या लगता है आपके आर्चेज के बीच में की स्टोन जो है लगता है, और इस तरीके से जो है इसमें स्टोन जो है इस तरीके से जो है लगते रहते हैं, जो मसाले के द्वारा जो है इस तरीके से जुड़े रहते हैं।
यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर आपका जो है एबुटमेंट आ जाएँगे ताकि जितना भी लोड है वह सब जो है इधर डिस्ट्रीब्यूट होगा इसके ज़रिए नीचे की ओर। तो पूरा जो है कंप्रेशन लोड आता है इसमें। अगर एक भी पत्थर में जो है स्लिपेज हो जाए, एक भी पत्थर खिसक जाए तो पूरा आर्च आपका जो है ढह सकता है। तो इसलिए जो है जब ओल्ड जब कंस्ट्रक्शन होता था पहले तक जो है काफ़ी प्रॉपर जो है इनकी स्ट्रेंथ आपको देखने को मिलती है। कहीं भी आप देख लिए, कहीं जैसे नैनीताल में ही देख लीजिए, नैनीताल में आपके जो है ऐसे ओल्ड आर्चेज आपको जो है काफ़ी जो है, जो आपके ओपन ड्रेन है, जो आपके नाला है, नाले हैं, नाले के ऊपर जो है बीच बीच पर ओपनिंग्स पर इस तरीके के आर्चेज आपको काफ़ी देखने को मिलते हैं। या कभी भी जो है आप जो है ओल्ड जो मॉन्यूमेंट्स वगैरह देखते हैं इधर उधर आप घूमने जाते हैं तो वहाँ भी आपको इस तरीके से आर्चेज जो है देखने को मिलते हैं। उसके बाद बात करते हैं हम ashlar masonry usage. Ashlar masonry का कहाँ यूज़ किया था? हमने कहा कि जब मैसनरी स्टोन मैसनरी की हमने बात की थी तो वहाँ पर स्टोन मैसनरी को दो पार्ट में क्लासीफाई किया। तो सबसे पहली बात हुई थी आपकी, सबसे पहली आपकी बात हुई थी रबल मैशनरी और दूसरी बात हुई थी एस्लर मैशनरी। रबल मैशनरी आपकी सिक्स टाइप्स की, एस्लर मैशनरी भी आपकी जो है फाइव टू सिक्स टाइप्स की होती है। रबल मैशनरी ज़्यादातर यूज़ की जाती है। एस्लर मैशनरी क्या है, काफ़ी एक्सपेंसिव है। ये क्या है आपकी हाईली एक्सपेंसिव है, कॉस्ट यानी कि काफ़ी जो है महँगा पड़ता है आपका एस्लर मैशनरी। बट क्या है कि आपका जो है, आपको जो है देखने में जो है एस्थेटिक व्यू क्या देता है, अच्छा देता है। तो अब यहाँ देखिए एस्लर मैशनरी का प्रयोग किया था आपका डायमेंशन स्टोन के लिए। अब डायमेंशन स्टोन के केस में क्या होता है कि आपको जिस तरीके से प्रॉपर जो है शेप में स्टोन चाहिए या स्टोन के एजेज या कॉर्नर जो है जिस शेप के चाहिए, जिस साइज के चाहिए, जिस हाइट के चाहिए, उसके लिए डायमेंशन स्टोन का यूज जो है एस्लर मैशनरी में जो है किया जाता है। आप इनकी थिकनेस पतली भी बना सकते हैं, अगर थिकनेस आपको ज़्यादा है आप इंक्रीज भी कर सकते हैं। तो these are cut into proper dimension and called dimension stones. It can be any size shape as per requirement. आपकी जैसी रिक्वायरमेंट है, आपको जिस आकार या जिस आकृति में इन स्टोन्स को ढालना है साइड पर, आप जो है उसे जो है प्रॉपर जो है उस एस्लर मैशनरी में जो है इन स्टोन्स को जो है ढाल सकते हैं। इसको बोलते हैं आपका डायमेंशन स्टोन। उसके बाद बात करते हैं great skill and skilled labour are required for laying dry rubble masonry. क्या होता है कि जो हमारे साइट पर क्या होते हैं, हमारे जो मैसन जो भी हमारे साइट पर मिस्त्री होते हैं, क्या हो जाता है काफ़ी ज़्यादा कंस्ट्रक्शन कर चुके होते हैं, तो उनके पास काफ़ी स्किल्ड लेबर होते हैं, काफ़ी स्किल्ड लेबर या आपकी काफ़ी स्किल्ड मिस्त्री जो भी हैं। तो great skill and skilled labour जो है किसके लिए रिक्वायर होते हैं, किसको बिछाने में, किसकी लेइंग करने के लिए जो है ड्राई रबल मैशनरी के लिए। जब हम सूखी ढोका चिनाई करते हैं, यानी कि जब सूखी चिनाई करते हैं विदाउट मोटार, यानी कि बिना मसाले का प्रयोग करके जब हम स्टोन्स को एक जो है प्रॉपर जो है कोर्सेज में जो है उनकी लेइंग करते हैं, ऊपर नीचे स्टोन्स आपको देखने को मिलते हैं, तो ड्राई रबल मैशनरी का यूज किया जाता है। ज़्यादातर आपके जो आपके जो फील्ड होते हैं विलेज में, जो आपके फील्ड होते हैं गाँव घरों में जो आपके खेत होते हैं, उनके किनारे की जो आपकी वॉल बनाई जाती है वह आपकी जो ड्राई ज़्यादातर जो है ड्राई रबल मैशनरी बिना मसाले के विदाउट मोटार के जो है ड्राई रबल मैशनरी का कंस्ट्रक्शन किया था। इसके लिए जो है जो हमारा मिस्त्री है वो आपके जो है ग्रेट स्किल्ड लेबर या मिस्त्री जो है आपके होने चाहिए। तो फ्रेंड काफ़ी जो है इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, इनको जो है प्लीज़ कीप इन माइंड्स। और जो है इस तरीके से जो है लेक्चर्स आते रहेंगे। ये जो टेक्निकल टर्म है ये पार्ट फाइव है, इस तरीके से तीन जो है काफ़ी पहले आ चुके हैं पॉइंट्स।
तो इनका जो है प्रॉपर ध्यान दीजिए। अगर जो है आपको वीडियो अच्छा लगा प्लीज़ लाइक कीजिए, नंबर ऑफ सब्सक्रिप्शन आप बढ़ाइए, इंक्रीज कीजिए इसमें, और जो नए चैनल के साथ जुड़े please channel bell icon press करके जो है बेल प्लीज़ जो है बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। Thank you for watching.